Hello my beautiful soul family, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बेहतर होंगे, खुश होंगे, खुशहाल होंगे, ढेर सारी ब्लेसिंग्स आप सभी को मिल रही होंगी। सबसे पहले thank you, love you, thank you, thank you, thank you so much and love you कि आप सभी इतना प्यार दे रहे हो उसके लिए। आज हमारी रीडिंग इस टॉपिक पे है कि क्या आप अपने पर्सन से मिल चुके हैं, कौन होगा आपका पर्सन, मतलब कौन होगा नेक्स्ट आपके लव के लिए, कौन होगा, क्या वो जो आपका नेक्स्ट होगा क्या उसी के साथ आपकी शादी होगी, या देख लेते हैं क्या आने वाला है। सो, आपके लिए क्या आने वाला है लव लाइफ में, लव लाइफ में क्या आ रहा है आपके लिए, कौन आ रहा है आपके लिए, ठीक है, क्या आ रहा है, ठीक है, ये देखने वाले basically. So you have two cards, first is nourishment, second is pleasure. तो आपके पास टू कार्ड्स हैं, आपको जो ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है आप उसे चूज़ करें। I hope कि आपने चूज़ कर लिया होगा। Let's start with the pile number one. Okay, so hello pile number one, जिन्होंने भी पाइल नंबर वन को चूज़ किया है, फर्स्ट ऑफ ऑल या तो आप नेचर लवर हो सकते हैं, आपको नेचर से बहुत ज़्यादा प्यार होगा, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा नेचर लवर हो सकते हैं। उसके साथ साथ मुझे नज़र आ रहा है आपको फ्रूट्स वगैरह खाने चाहिए। अभी ज़्यादा से ज़्यादा आपको अपने आप को नरिश करना चाहिए, आपको वो चीज़ें करनी चाहिए जो आपको खुशी देती है, आपको वो चीज़ें करनी चाहिए जो आपको जो है अच्छा फील कराती हैं। अगर आपको नेचर से प्यार है तो आप नेचर की तरफ जाएं, ठीक है, आप नेचर को नेचर की तरफ जाएं। आपको फ्रूट्स खाने के लिए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। और फ्रूट्स यहाँ पे मुझे बहुत नज़र आ रहे हैं। अपना, अपनी डाइट को सुधारें। अगर आप फास्ट फूड वगैरह खाते हैं ज़्यादा तो प्लीज़ उसे बंद कर दीजिए, कम खाइए अगर आपको खाना है तो, अदरवाइज़ आप फल फ्रूट हो गया, फ्रूट्स हो गए, या फिर हो सकता है कि जो हरी सब्जियाँ होती है वो खाइए, जो आपके लिए बेहतर रहेंगी। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है अगर आपके कोई भी हेल्थ इशू है, अगर ब्लड वगैरह से रिलेटेड आपका कोई इशू है तो वो चीज़ ठीक होगी, ठीक है। हरी सब्जियां खाएं या और दिल खोल के हंसा कीजिए, दिल खोल के welcome किया कीजिए चीज़ों का। आपको वरीड होने की ज़रूरत नहीं है। टेंशन लेने के लिए वो ऊपर बैठे हैं आपकी टेंशन लेने के लिए, ठीक है। प्लीज़ एंजल्स, कौन आने वाला है पाइल नंबर वन के लिए?
कौन आने वाला है पाइल नंबर वन के लिए? प्लीज़ एंजल्स बताएं कौन आने वाला है पाइल नंबर वन के लिए। कौन आने वाला दिखाऊं? <laughs> लवर्स कार्ड, लव आ रहा है भाई, प्यार आ रहा है आपका। आप अपने आप पे काम कीजिए, आपके प्यार की टेंशन ना लीजिए, कौन आएगा, जो आएगा बेहतर ही आएगा। ओ my God, सबसे पहले आप स्पिरिचुअल पाथ पे हैं, कंग्रेचुलेशंस। आप एक ऐसे पाथ पे हैं जिस पे गॉड ने आपका हाथ थाम लिया है। अगर आप स्पिरिचुअल पाथ पे नहीं हैं, आपने बहुत सारा सहन किया है, तो मैं आपको बता दूं डेफिनेटली अब गॉड आपके साथ है। और जब उसने हाथ थाम लिया तो अब क्या ज़रूरत है किसी और के हाथ की। हाँ, जब उसने हाथ थाम लिया तो अब क्या ज़रूरत है किसी और के हाथ की, कोई रहे या ना रहे। अब किसी, अब ज़रूरत नहीं है किसी के होने के एहसास की, सिर्फ उसका होना ही काफ़ी है, ठीक है। अब आपके लिए बस वो है और वही काफ़ी है। एंड डेफिनेटली आपकी लाइफ में अगर प्रॉब्लम चल रही है, ये बहुत जल्द निकल जाएगी आपकी लाइफ से। डेफिनेटली आपका स्पिरिचुअल पाथ स्टार्ट हो चुका है, एक न्यू चैप्टर आपकी लाइफ का स्टार्ट हो चुका है। सो बी रेडी। आपके पास ढेर सारी अपॉर्चुनिटी आने वाली है, ढेर सारी चॉइसेस आने वाली है, ढेर सारे गोल्ड आने वाला है। मतलब अगर आप स्पोर्ट्स में हैं, ठीक है, तो आपके लिए कोई, आप मेडल जीत सकते हैं, कोई क्राउन आपको मिलेगा जहाँ पे भी आप काम कर रहे हैं। आपको हर चीज़ से बचाया जाएगा, आपको गाइड किया जाएगा, आपको बहकाया भी जाएगा लोगों के थ्रू या फिर चीज़ों को दिखा के हाँ भाई ये है वो है, लेकिन आप सही चॉइस करोगे, आप सही चुनेंगे। आपकी जो कन्फ्यूज़न है, आपको कन्फ्यूज़ ज़रूर किया जाएगा, लेकिन आप सही चुनेंगे, एकदम बेहतर चुनेंगे। आप जिस चीज़ पे वर्क कर रहे हैं करते रहें। ओ my God, आह, लेकिन आपको पता है सेवन नंबर केतु का होता है numerology में, ये स्पिरिचुअलिटी को दिखाता है। स्पिरिचुअलिटी इतना ज़्यादा कनेक्टेड है ना, हद से ज़्यादा। और आपकी स्पिरिचुअलिटी की जो लाइफ है, जो आपने सहा है, जो यहाँ पे सेवन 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 आपको एंजल नंबर दिख रहा होगा, ये that's mean आपकी स्पिरिचुअल लाइफ स्टार्ट हो चुकी है। बी रेडी, क्या निकल के आ रहा है? हम यहाँ पे लव लाइफ की बात कर रहे थे और आपके लिए खुद के लिए मैसेज निकल के आ रहे हैं। क्या आ रहा है आपके लिए? तो आपके लिए स्पिरिचुअल जो है लाइफ वो आपने चुन ली है और वो आ रही है। अब आप स्ट्रेस नहीं लोगे। अब आप सोने से पहले हमेशा गॉड को शुक्रिया बोल के सोया करें। आपके साथ जजमेंट होने वाली है। जो आपने वेट किया है, जो आपने अब तक जितनी भी परीक्षाएं दी हैं, उन परीक्षाओं में आप पास हो चुके हैं या होने वाले हैं बहुत जल्द, और अब आपके सामने वो सारी चीज़ें आएंगी जो चीज़ें आप डिज़र्व करते हैं। वो हर एक चीज़ जिसे आप डिज़र्व करते हैं वो आने वाली है आपकी लाइफ में। आने वाली है हर एक चीज़ जिसके आप हकदार हैं। Please angels, please love life में कौन आ रहा है ये और बता दीजिए। आपकी प्रेयर सुनी जा चुकी है और अब बहुत जल्द आपकी प्रेयर, देखो अब फिर से सेवन। मैं, मैं क्या बोलूं भगवान जी, हाँ टेंशन ना लो बच्चा। ये सेवन नंबर आ रहा है ना, बहुत डिफिकल्ट होती है स्पिरिचुअल लाइफ, ठीक है, लेकिन जब एक बार उसने हाथ थाम लिया तो फिर किसी का गम नहीं। डेफिनेटली लव लाइफ में कोई ऐसा पर्सन आ रहा है जो आपको अपना किंग या क्वीन बना के रखेगा। कोई ऐसा पर्सन आ रहा है जो सिर्फ मैं सिर्फ तेरा रहूंगा, तुझसे है वादा ये मेरा, तू मांग ले मुस्कुरा के, मेरा प्यार हक है तेरा, ओ हम सफर ओ हम नवाब, बेशर्त मैं तेरा हुआ। ऐसा कोई सॉन्ग है एंड डेफिनेटली वो पर्सन सिर्फ आपके रहेंगे। कोई ऐसा पर्सन आने वाला है आपके लिए। अभी आपके लेवल का पर्सन तो ढूंढना पड़ेगा ना, तो अब आप इतने हाई लेवल पे पहुंच चुके हैं स्पिरिचुअलिटी के, अगर नहीं पहुंचे तो बहुत जल्द पहुंचने वाले हो। तो जब आप वहां तक पहुंच चुके हैं तो आपके लिए गॉड ऐसे ही ऐरा गैरा थोड़ी लाएंगे, कोई ऐसा पर्सन लाएगा जो आपकी एनर्जी से मैच करे। या someone is spying on you, मतलब कोई आपको नोटिस कर रहा है, आपको नहीं मालूम लेकिन आपको कोई नोटिस कर रहा है, कोई आपके बारे में जानने की कोशिश कर रहा है, कोई आपको स्टॉक कर रहा है एंड डेफिनेटली वो आपसे बात करेगा।
Emperor. सबसे पहले तो आपकी लाइफ में एक से ज़्यादा पर्सन है डियर, एक से ज़्यादा पर्सन आपकी लाइफ में आने वाले हैं, लेकिन कोई ऐसा पर्सन ज़रूर होगा जो यहाँ पे एम्परर की एनर्जी में होने वाला है, जो आपका लाइफ पार्टनर होने वाला है, जो आपका बॉस हो सकता है, आपसे बड़ी पोजीशन पे हो सकता है, डेफिनेटली प्रैक्टिकल पर्सन होगा, बट बहुत सारी सिचुएशन से गुजर के निकल के आया होगा। ये मैस्कुलाइन एनर्जी में होंगे तो आप फेमिनिन एनर्जी में होंगे, यिंग यांग की एनर्जी होगी आप दोनों की, और यही चीज़ आप दोनों को बैलेंस करेगी। जब वो आप वो प्रैक्टिकल होंगे तो आप इमोशनल होंगे, आप इमोश आप प्रैक्टिकल हुए तो वो इमोशनल होंगे। ऐसे एनर्जी को आप बैलेंस करेंगे। आपके लिए सही पर्सन चुन के ला रही है यूनिवर्स, सुन लीजिए, सही पर्सन आ रहा है आपके लिए विद इन सिक्स या सेवन मंथ, लिख लीजिए ये कहीं, ठीक है। कोई ऐसा पर्सन आ रहा है ज़रूर जिसके साथ आप अपनी लाइफ को एंड करोगे। यहाँ पे कोई ऐसा पर्सन भी हो सकता है जो आपको हार्म पहुंचाना चाहता है, but you are protected, you don't need to look back. आपको अपने पास्ट में जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके सामने कोई ऐसा पर्सन आने वाला है जिसे जो आपको डिज़र्व करता है और आप उसे डिज़र्व करते हैं। और ये कोई ऐरा गैरा पर्सन नहीं होगा, डेफिनेटली बहुत हाई वैल्यू का पर्सन होगा, बहुत ज़्यादा अच्छा पर्सन होगा कि लोग कहेंगे ये होती है जोड़ी, ये होता है पर्सन। जानते हैं बहुत ज़्यादा टावर मूवमेंट आपकी लाइफ में आए हैं, बहुत ज़्यादा वरीड आप रहते हो, बहुत ज़्यादा परेशानी कई दफ़ा आपकी लाइफ में आ जाती हैं, बहुत ज़्यादा आपने सहन किया है, ठीक है। लेकिन अब सहन करने की बारी दुनिया की है या उस चीज़ की है, उस पर्सन की है जिसने आपको पेन दिया है, जिसने आपको पेन दिया है, अब उनकी बारी है, ठीक है, अब उनकी बारी है, अब उनकी बारी है जिसने आपको पेन दिया है, क्योंकि अब आप इस मैजिशियन के एनर्जी में है जो कुछ भी कर सकता है, जिसके पास यूनिवर्स की ब्लेसिंग है, जिसके पास यूनिवर्स की पावर है। क्या चाहिए भाई अब, जब उसने हाथ थाम लिया तो क्या ज़रूरत है अब किसी और की। हाँ, डर जो है उसे ख़त्म कर दीजिए। यही था क्या आ रहा है, कौन आ रहा है आपकी लाइफ में, ठीक है।
Just need to pay gratitude. मैंने आपको बोला ना, आपको आ, सोने से पहले ग्रेटिट्यूड पे करने की ज़रूरत है। जिन्होंने आपके साथ गलत किया ना, उन्हें रियलाइज़ होगी चीज़ें, उन्हें ये रियलाइज़ होगा कि उन्होंने आपके साथ कितना गलत किया है। और आपको अपना बर्डन, अपना पास्ट का बर्डन लेके चलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है पास्ट का बर्डन लेके चलने की। छोड़ दीजिए, रिलीज, रिलीज कर दीजिए। देखो किस तरीके से हाल हो गया इस बंदे का, इस पर्सन का किस तरीके से हाल हो गया है। सो, आपको जो ये पास्ट है इसको बाहर छोड़ें, छोड़ दीजिए, साइलेंस के साथ चलते रहें। आपके जवाबों को आप जब चुप रहे तो दुनिया को जवाब वो देगा जो आपको प्रोटेक्ट कर रहा है। Okay, so yeah that's all for you. Faith रखने की ज़रूरत है आपको, बाउंड्री सेट करें लोगों के साथ एंड फेथ रखे गॉड पे। जब वो है साथ तो किस बात की बात का आपको गम है, ठीक है। So yeah that's all for you pile number one. I hope you like the video, enjoy the video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, claim this beautiful energy. If you are new here please subscribe my channel, bell icon press कर लीजिए and love you all, bye bye, take care. Hello pile number two, तो जिन्होंने भी प्लेजर का कार्ड चूज किया है, wow what a beautiful card. बन के तितली दिल उड़ा है कहीं दूर, ये कोई सॉन्ग है। बन के तितली दिल उड़ा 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 है कहीं दूर, <laughs> तो ये कोई सॉन्ग है, आप ये सुन सकते हैं। मेरी सॉन्ग पे मत जाया कीजिए, बस आपको मैं बताती हूँ कि ये सॉन्ग आपको कोई ना कोई बढ़िया बात बताएगा, कोई ना कोई ऐसी चीज़ आपको बताएगा जो आपको सुनने की ज़रूरत है, ठीक है। So yeah you just need to be in the present, you just need to love yourself. आपको हर एक मोमेंट को इंजॉय करने की ज़रूरत है, आपको हर एक चीज़ को फील करने की ज़रूरत है। आप ज, जिस भी चीज़ से आप भी गुजर रहे हैं, चाहे वो पेन है, उससे फील करो और उसे रिलीज़ करो जल्दी से। अगर आप खुश हैं तो उस खुशी को फील करो अंदर से। ये वाली चीज़ आपको बोल रही है यूनिवर्स की, हर एक मोमेंट को जियो, जियो तो हर पल ऐसे जियो जैसे कि आखिरी हो। ये सॉन्ग, अपना हर दिन ऐसे जियो जैसे कि आखिरी हो। तो आप ऐसे जिए कि जैसे वो मोमेंट आखिरी हो, ठीक है। प्लीज़ एंजल्स, क्या आ रहा है पाइल नंबर टू के लिए, और फिर हम देखेंगे क्या आ रहा है पहले, फिर कौन आ रहा है, ठीक है। क्या आ रहा है पाइल नंबर वन टू के लिए?
हम्म वरिड हो या वरिड थे पास्ट में? हम्म बहुत मुश्किलात से निकल के आए हो। क्या आ रहा है पाइल नंबर टू के लिए angels? Please tell me Mahadev, please. Okay, तो एट नंबर आया है। मे बी आपकी शनि की थोड़ी सी वो चल रही थी महादशा, वो ठीक हो गई है या मे बी ठीक हो जाएगी। यहाँ पे है कार्ड, यहाँ पे कार्ड है nine of wands, oh sorry eight of wands, six of swords, nine of pentacle, the tower card, wheel of fortune. एक minute, bottom of the deck magician card is here. Finances में इंप्रूवमेंट होने वाली है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको शांति मिलने वाली है, आपके दिमाग को, आपके दिल को शांति मिलने वाली है। अगर आप किसी की कॉल का वेट कर रहे थे, किसी प्रमोशन का, किसी जॉब का, किसी के जॉब ऑफर का या फिर किसी कॉल का आप वेट कर रहे हो, ये जॉब से रिलेटेड हो सकता है, लव से रिलेटेड हो सकता है, डेफिनेटली वहाँ से मुझे नज़र आ रहा है कि आपके लिए वहाँ से कॉल या मैसेज या कुछ आपको ईमेल वगैरह रिसीव हो सकती है। उसके साथ साथ अगर आपको कहीं बाहर जाना था तो आप बाहर ट्रैवलिंग के लिए जा सकते हैं। बाहर ट्रैवलिंग आपके लिए बेहतर रहेगी और आप जाएंगे ज़रूर। अगर आप कहीं घूमना जा घूमने जाना चाहते थे, जहाँ पे भी कोई स्पिरिचुअल चीज़ है या फिर कहीं आपके अध्यात्म से जुड़ी है, आपकी धार्मिकता से जुड़ी है, तो आप वहाँ जा सकते हैं। उसके साथ साथ मुझे ऐसा नज़र आ रहा है आपके मन को शांति मिलने वाली है, आप नेचर में जाने वाले हो, आप अपने आप पे स्पेंड टाइम जो है अपने आप को देने वाले हो, आप अपने आप पे खर्चा करने वाले हो, आप अपने आप को खुश देखना चाहते हो। अब अब आप अपने आप पे टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, अपने आप को दे रहे हो सारी चीज़ें, it's good. आपके साथ जो भी पास्ट में हुआ अब वो रिलीज होने वाला है। अब आपकी एनर्जी, अब आपकी लाइफ चेंज होने वाली है व्हील ऑफ फॉर्चून में। अब जो भी आपके पास्ट में हुआ था, फाइनेंसेस से रिलेटेड हुआ हो, इमोशनली आपको टॉर्चर बहुत ज़्यादा हुआ हो, या फिर कोई और चीज़ है जो आपको पेन दे के गई हो, तो वो चीज़ का हिसाब होने वाला है। बहुत जल्द आप उस चीज़ से मूव ऑन करने वाले हैं। आप उस चीज़ को let go करके आपकी लाइफ में व्हील ऑफ फॉर्चून की एंट्री होने वाली है, इस कार्ड की एंट्री होने वाली है। ये कार्ड आपकी डेस्टिनी को बदलने वाला है। अगर आपको कोई इशू थे, हेल्थ इशू वगैरह, तो मुझे वो इम्प्रूव होते हुए नज़र आ रहे हैं। उसके साथ साथ अगर आपकी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम चल रही है फ़िलहाल, वो एंड होगी, बहुत जल्द होगी। अगर यहाँ पे मुझे ऐसा क्या ऐसा नज़र आ रहा है कि कोई लेडी है जो आपकी हेल्प करेगी, कोई लेडी है जो आपकी हेल्प करेगी जी।
Okay, eight of wands. अपने आप कम्युनिकेशन पे सुधार कीजिए, ठीक है, बेहतर है आपके लिए। अगर आप फल फ्रूट फ्रूट्स वगैरह नहीं खाते तो आप उसे खाने खाने लगें, खाने लग जाएं, क्योंकि आपके लिए बेहतर रहेगा। और किसी पे भी जो आपके बहुत करीबी भी है उससे भी अपने आप को ये हमेशा प्रोटेक्टेड रखो, उससे भी अपने आप को कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ही सही लेकिन ये रखो कि कोई भी धोखा दे सकता है ज़िंदगी में, इसलिए अपने आप को फिर भी ट्रस्ट करें, आंख बंद के करके ट्रस्ट ना करें किसी पे, फिर भी अपने आप को प्रोटेक्टेड रखें कि अगर सामने वाला जाता भी है तो मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। सो यहाँ अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाएं, मैस्कुलिन एनर्जी को अपनाएं ज़्यादा, फेमिनन ना हो ज़्यादा, फेमिनन भी हो और मैस्कुलिन एनर्जी भी हो, बैलेंस करना सीखें, ठीक है। यहाँ पे मुझे सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स नज़र आ रहा है, ठीक है। अगर आप कहीं जाना चाहते थे, अगर आप कहीं किसी चीज़ से निकल नहीं पा रहे थे तो आप अब मूव ऑन कर पाएंगे वहाँ से, अब आप वहाँ से निकल पाएंगे। अगर आप कोई जॉब छोड़ के न्यू जॉब या अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते थे तो अब वो आप जॉब को छोड़ के आगे जा सकते हैं, आपको कोई बेहतर चीज़ मिलेगी वहाँ पे, ठीक है, कोई बेहतर चीज़ वहाँ मिलेगी आपको। आप किसी दूसरी कंट्री में आप अगर अपना घर नया लेके जाना चाहते थे, कहीं शिफ्ट होना चाहते थे चाहते थे तो वो मुझे नज़र आ रहा है। आपके साथ जजमेंट होने वाली है बहुत जल्द। प्लीज़ एंजल्स आप मुझे बताएं पाइल नंबर टू के लिए लव लाइफ में क्या आ रहा है। Please please please. Oh my God, love life में आपके लिए कोई ऐसा पर्सन आ रहा है जो आपकी एज ग्रुप का होगा, आपकी एज जिसके साथ मैच होती होगी, बहुत काइंड हार्टेड पर्सन होगा, बहुत ज़्यादा लविंग होगा, एट द सेम टाइम बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस लेवल होगा इस पर्सन में, बहुत ज़्यादा ऐसा पर्सन होगा एक बार डिसाइड कर लिया तो बस कर लिया, अब तो आप ही चाहिए। ये नहीं होगा कि जिसके मूड स्विंग होते होंगे, एक दफ़ा आपको बोल दिया मुझे तो आप चाहिए हो, अगले ही दफ़ा बोला नहीं मुझे मुझे आपसे कोई मतलब नहीं है, प्यार नहीं करता या नहीं करती, ऐसा पर्सन नहीं होगा। इसने एक बार सोच लिया, कमिटमेंट कर ली तो कर ली भाई, फिर तो ये अपने आप की ही सुनेंगे, किसी और की नहीं, ठीक है। यहाँ पे पेज ऑफ कप्स है, कोई ऐसा पर्सन आ रहा है जो आपके लिए कुछ भी करने को तैयार रहेगा, आपसे एज में छोटा हो सकता है, आपकी एज के जितना हो सकता है, ठीक है। डेफिनेटली मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पे, मुझे यहाँ पे ये मंथ भी आपके लिए कहीं ना कहीं लाइफ चेंजिंग रहेगा, और ऐसा मुझे नज़र आ रहा है दिसंबर भी आपके लिए कोई ना कोई लाइफ चेंजिंग मोमेंट ज़रूर लाएगा, ठीक है। यहाँ पे मुझे दिसंबर और सितंबर नज़र आ रहा है।
Yes definitely. तो यहाँ पे क्या है कि द सन की एनर्जी है, तो डेफिनेटली अगर आप नेम फेम का सोच रहे हो, या फिर ये पर्सन नेम फेम में होंगे या फिर आप होंगे नेम फेम में, ठीक है, ये पर्सन आपको वो पावर, वो कॉन्फिडेंस, वो सपोर्ट देंगे, वो सपोर्ट सिस्टम बनेंगे आपका जो किसी ने नहीं दिया। या आपसे एज में छोटे हो सकते हैं, आपके लिए बहुत लविंग होंगे, बहुत ज़्यादा केयरिंग होंगे, चाइल्डिश होंगे थोड़े से, बट बहुत ज़्यादा काइंड होंगे, बहुत ज़्यादा आपको प्यार करेंगे, बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट करेंगे। आपके हार्ट चक्रा, जो आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक हो चुका था, उसे हील करेगा ये person. It could be your friend, या फिर आपके वर्क प्लेस से हैं, या आपके फ्रेंड मुझे ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, ठीक है। ये किसी एनजीओ, एनजीओ वगैरह से रिलेटेड होंगे, एनजीओ वगैरह से रिलेट करते होंगे। मैंने अभी बाईस बाईस देखा, आपको एंजल्स नंबर बहुत दिख रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा। आप पाइल नंबर वन भी देख सकते हैं, क्योंकि उसमें भी मुझे ऐसा लगता है आपके लिए कोई एनर्जी हो सकती है, क्योंकि वहाँ पे सेवन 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 नज़र आता था। अगर आपको दिख रहा है ये नंबर तो आप पाइल नंबर वन ज़रूर देखें, ठीक है। सो डेफिनेटली ये पर्सन बहुत काइंड हार्टेड होंगे, आप आपसे बहुत प्यार करेंगे, और ये कहीं के सेठ हो सकते हैं, लाला सेठ, ठीक है, मतलब मल्टी बिजनेस हो सकते हैं इनके। छोटी ही उम्र में बहुत कुछ हासिल करने वाला पर्सन होगा ये। अगर ये लेडी भी होंगी, अगर ये, अ, वुमेन होंगी, ठीक है, अगर ये फीमेल होंगी, तब भी इन्होंने बहुत कुछ अचीव किया होगा अपनी लाइफ में। और अगर, अगर सॉरी, अगर मेल हुए तो, तो, तो क्या ही कहने भाई, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली अच्छे होंगे ये पर्सन। क्या है guidance angels, any guidance please angels. आपको अपने हार्ट चक्रा पे अगर आपको हेल्थ इशू है तो आपको मेडिसिन लेने की ज़रूरत है, अपने आप पे वर्क कीजिए, हीलिंग लीजिए, चक्रास पे वर्क कर सकते हैं। फाइनेंशियली आप अच्छे रहेंगे। ओ माय गॉड, आप डेफिनेटली जाके देखिए पाइल नंबर वन, ठीक है। आपको फल मिलने वाला है अपने कर्मों का, मतलब आपने अच्छे कर्म किए ना, उनका फल मिलेगा। अब डोंट वरी, टेंशन ना लीजिए कि मैंने इतना सब कुछ किया किसी के लिए और सामने वाले ने मुझे कुछ नहीं दिया, तो सामने वाला अब गॉड देंगे अब आपको अट्रैक्शन। अब आप वो चीज़ अट्रैक्ट करने वाले हैं। थोड़ा सा पेशेंस रखें, यहाँ पे फिर से एंजल नंबर है, थोड़ा सा पेशेंस रखें, ठीक है। पाइल नंबर वन डेफिनेटली जाके देखें, वहाँ पे मैसेज है, क्योंकि कुछ ऐसे कार्ड्स हैं जो वहाँ पे भी आए थे, जैसे कि, अ, पेशेंस हो गया, ठीक है। तो अट्रैक्शन, आप अट्रैक्ट करने वाले हैं बेहतर चीज़ें अपनी लाइफ में, डेफिनेटली बहुत जल्द आप ऐसी चीज़ें अट्रैक्ट करने वाले हैं जो आपने दुआओं में मांगी थी, ठीक है। सो यार डेफिनेटली आपके लिए सब आ रहा है। Claim this beautiful energy and love you all, bye bye, take care. I hope कि आपको ये गाइडेंस दे। एंड या अगर आप यहाँ न्यू है then subscribe my channel, bell icon को प्रेस कर दीजिए। Love you all, bye bye, take care.